आपकी जो गाय भैंस है उसकी गादी लेवटी यदि बढ़ नहीं पा रही है, ब्याने से पहले भी यदि आप नहीं दे पाए हैं और ब्याने के बाद में भी आप अपने पशु के यदि अडर लेवटी का यदि विकास करना चाहते हैं तो 25 एम एल आप ये पिला दें, आप अपनी जो गाय भैंस हैं उसकी अडर लेवटी का विकास कर सकते हैं। बहुत इस तरह के कमेंट्स आते हैं कि सर हमारी जो गाय भैंस है उसकी गादी का विकास नहीं हो रहा है, अडर नहीं बढ़ पा रही है, कई बार ब्याने के बाद में नहीं बढ़ पा रही है, कई ब्याने से पहले नहीं बढ़ पा रही है। तो दोनों स्थिति में आप उनका उपयोग कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि ब्याने से पहले भी आप उनका उपयोग कर सकते हैं, ब्याने के बाद में भी आप अपने पशु में उपयोग कर सकते हैं। साथ में आप अपने पशु को कुछ इस तरह की चीज़ें बताऊंगा, वह यदि आप अपने पशु को देंगे तो बहुत ही जल्दी आपके पशु की जो अडर है उसकी ग्रोथ आपके पशु में देखने को मिलेगी। साथ में टीट है, थन है, उसका भी विकास होगा। तो वीडियो जरूर लंबी हो सकती है, लेकिन स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर भी नए आए या पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। इसी तरह से यदि आप डॉग के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, जो कुत्तों के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, उनके बारे में नया चैनल खोला गया है Vijendra Dog Care, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर के सब्सक्राइब कर लें। जो कमेंट्स करते हैं उन्हीं की वीडियो के लिए एक नया चैनल है विजेंद्र Vet gyan, बहुत अच्छा चैनल है, दोनों अच्छे चैनल है, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहाँ पर जाएँ और आप वीडियो जाकर के देखिए, बहुत अच्छी वीडियो मिल रही है। देखो यदि आप अपने पशु में यदि अडर गादी लेवटी का विकास नहीं हो पा रहा, ये एक बहुत ही बड़ी समस्या है, तो मैं आज आपको बताऊंगा कि आप अपने पशु में अडर गादी का भी विकास कर सकते हैं, साथ में पशु में थन का विकास कर सकते हैं और साथ में दूध की मात्रा भी बढ़ेगी। ऐसा नहीं कि उससे दूध की मात्रा नहीं बढ़ेगी, और साथ में दूध की मात्रा भी आप अपने पशुओं में बढ़ा सकते हैं। कोई भी नुकसान नहीं करेगा, किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं है। सबसे बेस्ट और बेटर रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। ब्याने से पहले यदि आपका पशु जैसे ब्याने में 20 दिन बचे हैं या एक महीना बच्चा है तो उस स्थिति में आप स्टार्ट कर सकते हैं। या कई बार यदि आप ब्याने से पहले नहीं दे सकते हैं तो ब्याने के बाद में भी आप अपने पशुओं को दे सकते हैं। जिन पशुओं की अडर लेवटी का विकास नहीं हुआ है तो ब्याने के बाद में भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आप अपने पशुओं को एक तो अच्छी डाइट, देखो जो भी डाइट या दाना मिश्रण है आप अपने पशुओं को देना है, अन्यथा आप अपने पशुओं की जब तक अच्छी डाइट नहीं रख पाएंगे तब तक आप अपने पशुओं की जो भी यदि आप कुछ भी दे रहे हैं उससे अडर लेवटी का विकास नहीं कर सकते। तो अडर लेवटी का विकास करने के लिए आप अपने पशुओं की एक अच्छी डाइट रखनी है और साथ में आपको मैं एक घरेलू चीज़ बता रहा हूँ, उसका आपको साथ में उपयोग करना है। तो इसके लिए आपको उपयोग करना है चना, जो देसी चना होता है अपना देसी चना, उसको आपको क्या करना है कि रात के समय आपको भिगो लेना है। जिस प्रकार से आप अपने पशु के अडर लेवटी के विकास के लिए यदि उपयोग में ले रहे हैं तो जिन पशुओं का थोड़ी बॉडी वेट ज़्यादा है, जिस तरह से 500 केजी का पशु है तो उसके लिए आपको 500 ग्राम चना लेना है। यदि आपका पशु का वजन कम है, कई इस तरह के एरिया हैं जहां पर उन पशुओं का वजन ही कम होता है, जैसे 250 केजी 300 केजी के लगभग है, तो 250-300 केजी है तो 300 ग्राम चना आपको रात को भिगोना है। 500 केजी के जिस प्रकार से मुर्रा नस्ल है या एच एफ जर्सी या साहिवाल जो बॉडी वेट अच्छा है तो उनको लिए आप 500 केजी के अंदर 500 ग्राम चना भिगोना, जितना बॉडी वेट उतना ग्राम चना आपको रात के समय आपको भिगोना है। और सुबह जब चना फूल जाता है तो उस स्थिति में उस चने को क्या करना है कि थोड़ा सा आपको हाथ से बिचू लेना है, ऐसा करना है थोड़ा सा हाथ से बिचू लेना है। फिर उसके अंदर थोड़ा सा आप नमक डाल देना है, मामूली सी जो नमक है वो आप चाहे सेंधा नमक है वह सेंधा नमक डालें, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जहाँ तक हो सकता है आप सेंधा नमक का उपयोग करें, थोड़ी मात्रा में पाँच से दस ग्राम आप सेंधा नमक है उसके अंदर डाल दें, फिर आप अपने पशु को खिला दें। कोई भी नुकसान आपके पशु में नहीं करेगा, वह आपको देना है। और वैसे यदि आपका पशु नहीं खा रहा है तो जो भी बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं, खलचूरी दे रहे हैं, उसके साथ भी आप मिक्स करके चने को खिला सकते हैं। तो वह लगातार आप अपने पशुओं को 20 दिन, ब्याने से 20 दिन पहले और ब्याने के 20 दिन बाद आप लगातार दें। मैं कह रहा हूं कि आप अपने पशु की UdderLevti का विकास होगा, थनों का विकास होगा, पशु का वजन बढ़ेगा, पशु की अच्छी ग्रोथ होगी, पशु के शरीर पर अच्छी शाइनिंग आएगी, देखने में ही आपका पशु हष्टपुष्ट देखने को मिलेगा। तो ये आपको उपयोग करना है। तो चने के बिना आप अपने पशु में इस तरह की जो दिखते हैं उन समस्याओं का समाधान आप नहीं कर सकते, अच्छा रिजल्ट लेना है तो। इसके साथ साथ आपको क्या करना है कि आप अपने पशुओं में एक जो न्यूट्रिशन जो पाउडर आता है उसको आप ब्याने से पहले उपयोग कर सकते हैं, जो न्यूट्रिएंट पाउडर आता है। तो इसके लिए आप जिस प्रकार से एक पाउडर आता है, जिस प्रकार से केरस का आता है डी के टोटल, जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है डी के टोटल, देखो बहुत अच्छा पाउडर है, रिजल्ट बहुत इसका अच्छा होता है। तो ये डी के टोटल पाउडर आप ब्याने से पहले आप अपने पशुओं को 50 ग्राम सुबह और 50 ग्राम शाम, यानी 50 ग्राम सुबह दे दें और 50 ग्राम आप शाम को दे दें। 50 ग्राम सुबह दे दिया, 50 ग्राम शाम, जो भी बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसके साथ आप मिक्स करके दे सकते हैं। 10 दिन से लेकर के 20 दिन, कहने का मतलब है कि आप एक पशु को 1 केजी से लेकर के 2 किलो आप इस तरह का न्यूट्रिएंट पाउडर खिला सकते हैं। इस पाउडर के अंदर क्या होता है कि आपके पशुओं की ब्याने के बाद में आपके पशु में जिस प्रकार से डिस्टोकिया है, टोर्सन है, जेर नहीं डालना, मिल्क प्योर है, कीटोसिस है, इस तरह की डिजीज भी आपके पशु में देखने को नहीं मिलेगी। साथ में UdderLevti का विकास भी आपके पशु में बहुत अच्छी मात्रा में होगा। कोई भी नुकसान आपके पशु में नहीं करेगा। जितने आपके पशु को न्यूट्रिशन चाहिए उतनी आपके पशुओं की बॉडी के अंदर आपको मिल जाएंगे। लेकिन ये पाउडर जिस प्रकार से आप पशुओं को ब्याने से पहले यदि देते हैं तो अच्छा रिजल्ट है। ब्याने के बाद में आप इस तरह के पाउडर का उपयोग ना करें, इस बात का आपको ध्यान में रखना है। तो ब्याने से पहले आप इसका उपयोग कर सकते हैं, सबसे अच्छा और बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलता है। ये पाउडर यदि आपके पास नहीं मिल पा रहा है तो अदर जो न्यूट्रिशन जो पाउडर आते हैं जो पशुओं की UdderLevti का विकास करने के लिए, उनका भी आप उपयोग कर सकते हैं। ऐसी बात नहीं कि ये मिले तो आप इसका उपयोग करें, नहीं मिल रहा है तो आप अदर पाउडर भी आप उपयोग कर सकते हैं।
इसके साथ साथ क्या होता है कि UdderLevti की ग्रोथ के लिए, पशुओं के विकास के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है बायोटिन की। जब तक उन पशुओं को यदि biotins, vitamin, vitamin H, vitamin A, D three and जिस प्रकार से क्रोमियम है, सेलेनियम, ये नहीं मिलेंगे तो आप अपने पशुओं में UdderLevti का जितना विकास यदि करना चाहते हैं उतना आप नहीं ले सकते। तो इसके लिए आपको अच्छे जो बायोटिन टॉनिक आते हैं उनका उपयोग करें जिसके अंदर बायोटिन की मात्रा ज़्यादा आती है। तो इसके लिए जिस प्रकार से केरस की आती है एक बोवी बेस्ट एच, जो आपको दिख रही है स्क्रीन पर, बोवी बेस्ट एच, तो ये बोवी बेस्ट एच लिक्विड आप अपने पशुओं को 25 एम एल यानी 25 एम एल पर डे यानी प्रतिदिन 25 एम एल आपको रात के समय आपको देना है। जिस तरह से इसका छोटा पैकेट भी आता है तो आप इसका भी उपयोग कर सकते हैं। जिस प्रकार से 25 एम एल आप पर डे 100 एम एल में भी है, जिस प्रकार से छोटे पशुओं में देना चाहते हैं, भेड़ बकरियों में भी यदि आप प्रयोग कर सकते हैं छोटी पैकिंग में 100 एम एल, बड़ी में आप 500 एम एल दें तो 25 एम एल पर डे लगातार आप उस पशु को 20 दिन कंटिन्यूटी देना है। ये ब्याने से पहले भी दे सकते हैं और ब्याने के बाद में भी दे सकते हैं। यदि आप अपने पशुओं को यदि ब्याने से पहले नहीं दिए तो ब्याने के बाद में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं, जिससे कि आपके पशु में UdderLevti का विकास होगा, दूध की मात्रा बढ़ेगी, पशु में पशु हष्ट-पुष्ट रहेगा, पशु में इम्यूनिटी बढ़ेगी, पशु बीमार भी नहीं होगा। तो आप अपने पशु में इसका उपयोग जरूर करवाना चाहिए। तो ब्याने से पहले तो आप जो सभी चीज़ें बताइए इनका उपयोग कर सकते हैं। ब्याने के बाद में आपको एक तो जिस प्रकार से बोवीबेस्ट एच बायोटिन का उपयोग करना है और एक आप जो चना है उसका उपयोग करना है। साथ में आप अपने पशु को जो भी डाइट या दाना मिश्रण देते हैं ब्याने के बाद में, जिस प्रकार से जो भी मिनरल्स जो यदि आप अपने पशु को घर का बना हुआ जो भी मिश्रण है बना करके देते हैं वो तो देना ही देना है, उनके साथ आप आपको एक्स्ट्रा ये चीज़ देनी है। मैं कह रहा हूं कि आप अपने पशु को, लेकिन लगातार आप अपने पशु को 20-25 देना है, ऐसा नहीं है कि आप 5 दिन दे दिया 10 दिन दे दिया, लगातार आप अपने पशु को 20-25 दिन कंटिन्यूटी दें, तभी आपके पशु में सबसे अच्छा और बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेगा। कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई नुकसान आपके पशु में नहीं करेगा, पशु सेफ और सुरक्षित रहेगा। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक उनके साथ शेयर करें। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।